Bihar board से क्लास 11th में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया आज से शुरू होने जा रहा है और जो भी विद्यार्थी मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण कर चुके हैं और Class 11th में बिहार बोर्ड से नामांकन कराना चाहते हैं तो आज से आप नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। 30 जून तक डेट निर्धारित किया गया है। तो उसको लेकर जो जो महत्वपूर्ण अपडेट है, किस रूप में आपका नामांकन होगा, कैसे आप ऑनलाइन फॉर्म खुद से भी भर सकते हैं, इसको लेकर इस वीडियो में चर्चा करेंगे और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको देना होगा। तो यहाँ पे देखिए जानकारी दिया जा रहा है हर जगह की आज से लेकर 30 तक आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे और ऑनलाइन आवेदन का शुल्क आपको 350 रुपया देना होगा। अर्थात कि अर्थात कि आवेदन शुल्क है, आपका एडमिशन चार्ज नहीं है। एडमिशन चार्ज जब आवेदन की प्रक्रिया समाप्त होगा फिर सीबीएसई और आईसीएसई और अदर बोर्ड के छात्र का भी रिजल्ट आ जाएगा, वो लोग भी जब ऑनलाइन आवेदन कर देंगे उसका जब मेरिट लिस्ट आएगा तो उसमें जब आप कॉलेज में जाएंगे तो उस समय नामांकन फी लिया जाएगा। अभी तो ये आवेदन शुल्क लिया जा रहा है। सावधानी से भरे विकल्प यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि आपको ग्यारहवीं में नामांकन के लिए आप जानते हैं कम से कम 10 और अधिकतम 20 शिक्षण संस्थानों का चयन करना है। एक बार जो आप विकल्प चुन लेंगे वह विकल्प अंतिम विकल्प माना जाएगा, अर्थात कि नामांकन के प्रक्रिया के दौरान उसे आप बदल नहीं सकते हैं। अर्थात कि कॉलेज को देखिए काफी सावधानी से चुनना चाहिए, नहीं तो 2 साल आपको यहीं पे पढ़ना है। अगर कॉलेज चुनने में कोई भी आप गलती करेंगे तो 2 साल आपको पछताना पड़ सकता है। हर जगह यही जानकारी दिया गया कि आज से आपके आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत होगा, आज से आप पोर्टल ओपन किया जाएगा, आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी से एक ही रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार रखना और किस रूप में आप फॉर्म ऑनलाइन करेंगे। तो अगर आप बिहार बोर्ड से मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण किए तब तो आप काफी आसानी से अपने मोबाइल फोन से किसी भी साइबर कैफे के माध्यम से आप ऑनलाइन आवेदन करा सकते हैं, क्योंकि बिहार बोर्ड से जो भी छात्र मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं उनको Ofss के थ्रू ऑनलाइन आवेदन करने के लिए केवल उत्तीर्ण होने का साल की किस साल आप आवेदन किए हैं और रोल कोड और रोल नंबर भरना है, बाकी सभी आपका मार्कशीट लगेगा नहीं, बाकी सभी जानकारी ऑटोमेटिक को उठा लेता है। अब देखते हैं किस रूप में आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे, कैसे आप फॉर्म भर सकते हैं। तो इसके लिए अपने मोबाइल फ़ोन का कोई भी ब्राउज़र ओपन कीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आपको आना है और इस चैनल का नाम A r Carrier Point आपको टाइप करना है और सर्च कर देना है। आपके सामने दो दो वेबसाइट ओपन हो जाएगा, आप किसी भी वेबसाइट पर जा सकते हैं, दोनों वेबसाइट पर आपको लिंक मिल जाएगा। लेकिन देखिए मैंने आपके सामने A r Carrier Point dot com website पर क्लिक किया। जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरह आपके सामने A r Carrier Point dot com official website open हो जाएगा। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल डाउन करना और यहाँ पे एडमिशन सेक्शन में आपको पहुंच जाना है और यहाँ पे बताया जा रहा है Bihar board inter admission online form, तो सिंपल सा आपको इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है। सही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इंटर एडमिशन को लेकर एक एक जानकारी नए सत्र 2022 से 24 में एक एक जानकारी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे एक एक जानकारी पढ़ लीजिएगा। 350 रुपये आवेदन फी है, ये एडमिशन फी नहीं है, सिर्फ आवेदन फी है। कहाँ कहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं तो सहज व सुविधा केंद्र के माध्यम से भी, आपके जिला में निबंध सह परामर्श केंद्र है उसके माध्यम से भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, या व्यक्तिगत कंप्यूटर के माध्यम से, या इंटरनेट की सुविधा हो तो मोबाइल फोन से और इंटरनेट साइबर कैफे के माध्यम से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
डेट की बात करें तो आज से ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत होगा। तीन सौ पचास रुपया शुल्क और तीस तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आगे फिर देखिए डेट बढ़ने की चांस है, लेकिन आपको सुनिश्चित कर लेना है कि इतना ही दिन में आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएँ। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, तो अगर आप बिहार बोर्ड से मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं, आपको बस देखिए roll code, roll number, date of birth, passport size photo, mobile number, email ID, photo ID proof और ये सभी डॉक्यूमेंट्स लगेगा नहीं, सिर्फ आपको भरना पड़ेगा। ये तो जानते हैं ऑनलाइन में कुछ भी लगता नहीं है, सब आपको स्कैन करके मिल जाएगा। अगर आप अन्य बोर्ड से मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण किए तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट और मार्कशीट आपके लिए अनिवार्य है। बाकी सेम जो है आपको डॉक्यूमेंट्स देना होगा। कम से कम दस और अधिकतम बीस कॉलेज का चयन आप कर सकते हैं। कॉमन प्रोस्पेक्टस जरूर पढ़ लीजिएगा, कट ऑफ लिस्ट जरूर देख लीजिएगा। इस साल अठारह लाख से अधिक सीट पे नामांकन होने जा रहा है। तो जैसे ही लिंक एक्टिव होगा, आज ऐसे उम्मीद है कि ग्यारह बजे से आप अप्लाई ऑनलाइन कर पाएंगे। तो यहाँ पे लिंक वन या लिंक दो पे क्लिक करके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसमें लिंक वन पे आपके सामने देखिए क्लिक किया तो आपके सामने कुछ इस तरह नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको देखिए सभी जानकारी दिया गया, फिर से निर्देश, और यहाँ पे मैंने ऊपर दी गई शर्त को यहाँ पे जो है इसको टिक करके और आवेदन हेतु यहाँ पे क्लिक करके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद आवेदन करने के बाद आपको अपने आवेदन की स्थिति देखना है तो स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करके देख लीजिएगा। कॉमन प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करके जरूर पढ़ लीजिएगा। कॉमन प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है कि आपके जिला में कैसे आप कॉलेज का चयन करेंगे, इसके लिए कॉलेज वाइज सीट यहाँ पे दिया गया है, इसको देख लीजिएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे देखिए college wise cut off marks भी दिया गया है, तो इसको भी आप यहाँ पे आकर देख सकते हैं। अब कॉमन प्रोस्पेक्टस अगर डाउनलोड करके आप पढ़ेंगे तो आपको खुद से क्लियर हो जाएगा कि कितना आसान है ऑनलाइन आवेदन करना है। तो कॉमन प्रोस्पेक्टस के सामने डाउनलोड बटन पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। तो आप डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके इंटरनेट स्पीड पे डिपेंड करेगा। देखिए आपसे परमिशन मांगा जा रहा है कि इसको आप कहां से ओपन करना चाहते हैं। आपकी ये पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड होकर कॉमन प्रोस्पेक्टस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके इस कॉमन प्रोस्पेक्टस में संपूर्ण जानकारी दिया गया है, एक एक जानकारी आप पढ़ सकते हैं, कितना फी लगेगा, क्या आवेदन की प्रक्रिया है, Ofss क्या है, कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, पूरा यहाँ पे देखिए जानकारी दिया गया है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार रखना है, संपूर्ण जानकारी यहाँ पे समझाया गया। तो ये कॉमन प्रोस्पेक्टस एक बार डाउनलोड करके जरूर पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि कैसे आप आवेदन करेंगे, तो जो मैंने बताया आपको कि यहाँ पे टिक करना है, आवेदन हेतु यहाँ पे क्लिक करें, इस तरह आपको क्लिक कर देना है। आगे आपको देखिए आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। अगर मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा बिहार बोर्ड से उत्तीर्ण किए हैं तो यहाँ पे आपको Bseb Bihar सेलेक्ट करना है। यहाँ पे किस ईयर आप उत्तीर्ण किए थे, बस इतना ही, एनुअल था कि कंपार्टमेंटल था, यहाँ पे टिक कर दीजिएगा। यहाँ पे अपना date of birth, roll code, roll number, बस इतना ही जानकारी आपको भरना है। बस आगे आपको अपना नाम, पिता के नाम, माता के नाम, ये जानकारी आपको भर देना है। और फिर यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो आप यहाँ पे आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे आपको मातृभाषा क्या है, आपका नागरिकता, ये सभी चीज़ आपको भर देना है। अपना धर्म, यहाँ पे अपना ब्लड ग्रुप, सभी अपना पता आपको भर देना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सही से भरिएगा, क्योंकि मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पे ही आपका सूचना आएगा कि आपका चयन किस मेरिट लिस्ट में हुआ है। यहाँ पे देखिए कॉलेज का नाम आपको चुनना है कि फर्स्ट ऑप्शन कि आप किस जिला में कौन सा कॉलेज भर रहे हैं। ये देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है।
फिर आपको फीस जमा कर देना है। बस आपका फॉर्म भरने में इतना ही स्टेप है। सबसे महत्वपूर्ण इसमें कॉलेज का चुनाव, अच्छा से कॉलेज की वरीयता भरिएगा। आप 10 कॉलेज जो भी भरे उसमें किसी भी कॉलेज में आपका प्रथम मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन हो तो उसमें आपको नाम लेने में कोई भी कठिनाई की सामना नहीं करना पड़े। आपने देखा यहाँ पे देखिए कॉमन प्रोस्पेक्टस आप भी डाउनलोड करके देखेंगे तो काफी आसान है फॉर्म भरना। जो मैं फॉर्मेट दिखा रहा हूँ उसी रूप में जैसे ही लिंक एक्टिव होगा यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो उसी रूप में फॉर्मेट ओपन होगा और वैसे ही आप ऑनलाइन आवेदन चाहे तो मोबाइल फोन से या इंटरनेट साइबर कैफे के माध्यम से कहीं से भी आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर अभी की इस वीडियो के हम लोग सारांश की चर्चा कर ले तो आज से लेकर 30 तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं Ofss के थ्रू Class 11th में एडमिशन के लिए। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगे और किस रूप में फॉर्म आपको ऑनलाइन करना है वो मैंने जानकारी दे दिया। सबसे महत्वपूर्ण है जो बिहार बोर्ड की तरफ से बार बार बताया जा रहा है कि आपको क्या करना है, कॉलेज वाइज सीट और पिछले साल का कट ऑफ मार्क्स देख लेना है, उसको देख लेने के लिए। और यहाँ पे कॉमन प्रोस्पेक्टस में देखिए पूरा बताया गया विस्तार से कि किस रूप में आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। तो ये सभी जानकारी के लिए आप A r carrier point dot com website से आकर यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि 10 कौन सा कॉलेज हम चुने, इसके बारे में आपको विस्तृत जानकारी दिया जाए कि आप किसी भी जिला से हैं तो उसके 10 सर्वश्रेष्ठ कॉलेज कौन है और आपका कितना नंबर आया है और आपको कौन सा स्ट्रीम लेना चाहिए और उसके साथ साथ किस रूप में वरीयता देना चाहिए कॉलेज चुनने का, ये जानकारी आप चाहते हैं तो इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। लिंक ओपन होने से पहले मैं इसकी भी जानकारी दे दूंगा ताकि आपको कॉलेज चुनने में किसी भी तरह की कठिनाई की सामना नहीं करना पड़े। तब तक के लिए यहाँ पे आके कॉमन प्रोस्पेक्टस जरूर पढ़ लीजिएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।